हिंदुस्तानी रिपोर्टर के साथ जुटने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल ऐकॉन को दबाईए अवेद निर्वानों पर आवाज उठाने के चलते मुझ पर हुआ हमला समाच से वक्कारो मैं रफिक कामदार हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है आज हम आपको 16 अक्तूबर 2019 को हुई एक वारदात की दोनों तरफ की जानकारी बता रहे हैं जैसा कि आप पहले भी देख चुके हैं समझ चुके हैं मुम्रा कौसा में जो अवैद निर्मान हो रहे हैं अवैद इमारते तयार हो रही हैं उनके खिलाब आवाज उठाने वाले टीमसी के कर्मचारी को एंटिकरप्शन ब्यूरो के हाथों रंग्या हाथों पकड़वाने वाले वन विबाकी जमीनों पर कबजा करके अवैद निर्मान होने वाले जितने भी ऐसे अवैद गत्वी दिया हैं उनके खिलाब अब्दुल साबिर शाह नामक समाच से भी आवाज उठा रहे हैं इनी समाच से वक्त साबिर शाह पर 16 अक्तूबर 2019 को चांद नगर परिसर के सानिया हॉल के पीछे जानलेवा हमला हुआ ऐसा उनका कहना है इस पूरे हमले को ले करके उसी दिन 16 अक्तूबर को बिलाल हस्पताल में हमने अब्दुल साबिर शाह से बात की तो हुनोंने क्या जानकारी दी वो हम आपको बता रहे हैं इस पूरे हैं उसी दौरान कुछ लोगों से परीचाय हुआ एक महिला से परीचाय हुआ पैसे उनको काम के नहीं मिल रहे थे वो लोग भी मद्दाता सूची का काम कर रहे थे फोन करके उन्हें बुलाया गया बुलाने के बाद वह वहाँ गए और फिर एक कमरे में ले गए उस कमरे में जो है कुछ लोग पहले से मौजूद थे उन लोगों ने धारदार हतियारों से साबिर शाह पे हमला किया जिसमें उनके हाथ की नस कड़ गई यह कुल मिलाकर के साबिर शाह का कहना है उनकी भी जबानी आप सूनिये बहई ऐसा है कि मुझे न में एक प्रोग्रम का घासवाले के ता घासवाला में और मुझे बोला गया है कि कुछ यह पर कौम कर रहे है लड़के लोग को मिलना है और पैसे तालूप से पैसा भी नहीं गया आप यहां पर आजाओं वहां पर गया हूं जैसे थानिया होन के पास तो वहां पर कुछ तीन चार लड़के लोग थे और वहां पर चार लोगों ने सबसे पहले में जिए तो वालूमी इस भार खड़े और मुझे एक जन जो हैं अंदर लेके गया अंदर जब मैं जैसे गया तो अंदर तीन लोग थे और उसमें तेज़धार अंके आप मे था और जाने के बाद वह तुरान अंदर से कड़ी मार दी और मेरे वह जान लेवा हम्दा कर दो और मैं जब वह फून देखे ना मुझ पहले बोला गया कि आप कंपोनेंट दिये थे , खुट नशे के बारे में , वो दिया तेरा क्या है उसमें ? और थेपो अम लग जान से मार देएंगे और यही बोलके उनलोग में सीधा मेरे पे धावा बोल दिये और वो जहां तक कि मेरा है कि वो जो जो मैंने कुछ बीच में आलिकेशन वगएरा दिया था भी कुछ के खिलाब इलेगल बिल्डिक से खिलाब यह ऑकर से खिलाब इसी का इन लों का जो भी है और मैं उनलों को नहीं जानता जो लेकिन मैं उनको पैचान मूँगा अच्छा यह जो काल किया था जिस बंदेने टिक चाम किये और पैसे नहीं दिये यह जो जिसने कॉल के था उसको पैचंते है नर्ड़की ने बात किया पर लेकिन एक लेडिज कहा करें और बातमें वह生GAN बात करा है अर झाव 차ire ।ो में आख भुदा सु एन से बात करिया अच्छा और मेरा कोई मामला नहीं है उसमें लेक बार आपके देख लो और मुझे नहीं पता था कि इनकी समुझी भगत ने सभीर यादी का काम करने वाले लोग जो थे जिसमें एक लड़के ने फोन किया और बूला के पैसे नहीं मिल रहे तो वो आपको क्यों फोन किया क्य स्वाधिपार्टी का मैं तो असल में क्या होवा तो मैं वहाँ पे शाम में लुग जाते तो एसी मुलाकात ही हुए एक दू बार मुझे बोले एसा इसा है ममला और मैंने इनको भी फोन कर रहा हूं जावेद मेडिकल को और एक दू जैनको फोन कर रहा हूं उन्हों नहीं क खाली हम लोग बैठ है तो मैंना बैठ है तो उसमें आप जो काम कर रहा है उसकी आप बात करो जो काम कर रहा है आप यादी पर आप काम भी नहीं कर और आपको कुछ चाहिए भी तो ऐसा यह सब नहीं होएगा आप जो भी है मेर से मत बात करो आप उनसे बात करो आप तो यह स तो उसमें मेला इतना बड़ा इसका यह यह हाथ पे वार किया गया है और डॉक्टर ऐसा बता रहे कि नस कट गई है आपकी इसके अलावा और कहीं आपको वार हुआ है कोई चोड़ नहीं हुआ है लेकिन कुछ लोग ना मुझे बंदग बनाने के कोशिश कि अंदर घर के अं आपको में को बहुत भी उत्य लगाएं को सब्सक्राइब भी शाए तो यह यह पूर्य हम्ले की जड़ जो है इलिगल कंस्रक्श्चन के खिलाब आपने जो बहुत सारी कंप्लेट्स है उसमें एक जड़ जो है फ़ुल नशे के हालत में था उसने प्याजिकारी का नाम भी लिए अच्छा और ये बोल रहा था के साहब भी तेरे उपर इदम बोले को छोड़ने का नहीं है उस पे मैंको एक्षन लेने का है तो मैं तो पैसा लेते हैं तोकहां गण्दिगन जिस color काहुं सावान निकालwr जो में पें आप यह अजीसे बचाएंचान, जब मेरा हाथ जब लटक गया जब काट दिया पूरा अच्छी दरा उसको जब मैं अध्मरा हो गया जमीन पे तो उन लोग समझ गये यह खतम हो गया अच्छा अब वो खतम होने के बाद उन लोग जो हड़ बड़ा के जो है महां से भाग ले अच्छा यह एक्जेक दोपर मे चांदनगर सीच सानिया हॉल के पीछे जो सियत मंजिले उसकी तल मंजिला पर रहने वाले पती पत्नी में से पत्नी 36 वर्षी है उसने इलजाम लगाया उसे पैसोगी ज़रोत थी चुनावी काम के दोरान साबिर शाह का उनका परीचे हुआ ब्यात से मैं भी पैसा देता इसा साबिर शाह ने उनने बताया तो उन्होंने उससे नंबर लिया उसके बाद उनका संपर्ग और वो पैसी की बात करने के लिए साबिर शाह से कह रही थी कि मैं आपसे मिलने आती हुआ तो साबिर शाह ने उनसे कहा कि मैं आपके घर पर आकर मिलता हूँ घर पर आकर के मिले उस दोरान महिला का पती पान दुकान पर तंबाकू लेने गया बात करने के दोरान साबिर शाह ने कहा मैं आपको पैसा दे दूँगा आप मेरे लिए क्या करोगे तो महिला ने कहा कि ब्याज आपका जो होगा दे देंगे मूल रकम जो होगी असल रकम जो होगी उदे देंगे इसके अलावा क्या कर सकते हैं तो साबिर शाह ने उन्हें कहा कि ये सब मत कीजिए, आप मुझे ब्याज मत दीजिए, मुझे खुश कर देना, मैं आपकी मदद कर दूँगा, आपको पैसे ब्याज पर दे दूँगा। उसके बाद साबिर शाह महिला के साथ जोर जबरदस्ती करने लगे। ऐसा इस महिला का आरोप है। उसी दौरान महिला का पती लौट आया और उसने ये देखने के बाद कोहराम समचा। इसी कोहराम के बीच साबिर शाह ने घर में तोड़ फोड़ की और घर की खिड़की की क तोड़ करके उसकी उसी कांच से अपना हाथ काट लिया हाथ की नस कट गई लहलुवान हो गया यह पूरा मामला इस 36 वरिशे महिला ने मुम्रा पुलिस टेशन में 16 अक्तूबर 2019 को जो शिकायत दर्च कराई है उसमें अपनी शिकायत में उसने कहा है मुम्रा पुलिस ने इस महिला की शिकायत पर महरतिय दंड सहिता की दारा 354A, 354B और 354D के तहट इस अपराद को दर्च किया है जिसमें अवैद निर्मानों के खिलाब आवाज उठाने वाले साबिर शाह को आरोपी बनाया गया है साबिर शाह का कहना है अवैद निर्मानों पे लगातार आवाज उठाने और शिकायते करने के चलते यह हमला उन पर कराया गया हमला वर जो है साहब का नाम दुबारा लेना नहीं किसी साहब की शिकायत करना नहीं ऐसा कहकर मुझे मार रहे थे वहीं जिस मकान में यह हमला हुआ उस मकान में रहने वाली महिला जो शिकायत करता महिला 36 वर्षी है उसका ये कहना है कि पैसे के लेन देन की बात करने के लिए साबिर शाह ने उनसे जोर जबरदस्ती करने की कोशिश की अचानक पती आ गए और पती आने के कारण उनका भा कुछ नहीं कि कोई शिकायद मुम्रा पुलिस्टेशन में दर्ज हुई है मगर इस 36 महिला की छेड़ खानी की उसके साथ ज्यात्ती गरनी की शिकायद इन धाराओं के तहट दर्ज हो चुकी है घटनास्तल हम आपको बता रहें जिस दिन यह घटना हुई थी उस दिन उस घर म है अवेद निर्मानों पर आवाज उठाने वाले साबिर शाह का कहना है कि हम ने हम पर जो मुझ पर जो है हमला करवाया गया है इसी वजह से वहीं महिला का कहना है कि पैसे कर्च के तोर पर देने के लालच में साबिर शाह उन पर ज्यात्ती करना चाह रहा था और पती के आ कर दो कर दो